हेलो नमस्कार, जय हिंद। अगर आप उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए वेट कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश एग्जाम के लिए, उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए फॉर्म अप्लाई किया अथवा फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं अथवा फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं, तो ये आपके लिए एक बहुत बड़ी न्यूज़ है जो आयोग की तरफ से जारी की गई है। न्यूज़ न्यूज़ क्या है, आपको उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की डेट बढ़ा दी गई है और डेट बढ़ाकर क्या कर दी गई है, देखिए ये नोटिस आया है उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से, उत्तर प्रदेश सरकार, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की तरफ से, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती भर्ती प्रोन्नति बोर्ड की तरफ से सूचना या विज्ञप्ति आई है। उत्तर प्रदेश में आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती 2023 शुल्क समायोजन एवं आयोजन में संशोधन की अंतिम तिथि को विस्तारित किए जाने की सूचना विषयक संख्या वही है एक सौ पचास एक एक सौ पचास दो हज़ार तेईस, ये विज्ञप्ति संख्या आपको पता है। उत्तर प्रदेश में आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती 2023 के अंतर्गत समसामयिक विज्ञप्ति दिनांक तेईस बारह दो हज़ार तेईस के माध्यम से दिनांक सत्ताईस बारह दो हज़ार तेईस से सोलह एक दो हज़ार चौबीस तक आवेदन पत्र आमंत्रित करते हुए शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन किए जाने की अंतिम तिथि दिनांक अट्ठारह एक दो हज़ार चौबीस निर्धारित की गई है। दूसरा है, अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि, कि अंतिम तिथि पर भुगतान करने एवं प्रमाण पत्र डिजी लॉकर या मैनुअल अपलोड किए जाने हेतु अभ्यर्थियों के अधिक संख्या में संभावित होने के दृष्टिगत शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि क्या है? शुल्क समायोजन, अगर आपने अभी तक शुल्क भुगतान पेमेंट नहीं किया है तो उसके लिए शुल्क समायोजन अथवा आयोजन में संशोधन, आयोजन में अभी तक संशोधन कुछ करना है आपको, कोई डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है तो उसके लिए भी तो विस्तारित करते हुए दिनांक सत्रह एक दो हज़ार चौबीस से बीस एक दो हज़ार चौबीस तक निर्धारित किए जाने का निर्णय लिया गया है। यानी कि आपने अभी तक पेमेंट नहीं किया है अथवा डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है अथवा उसमें कोई संशोधन करना है तो आज से लेकर यानी सत्रह तारीख से लेकर बीस तारीख तक, बीस जनवरी तक आप इसके, इसको कर सकते हैं। शुल्क समायोजन एवं आवेदन की अंतिम तिथि बीस तारीख तक कर दी गई है। अतः अभ्यर्थीगण उपरोक्तानुसार दिनांक सत्रह एक दो हज़ार चौबीस से बीस एक दो हज़ार चौबीस तक शुल्क समायोजन, शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन तथा जिन अभ्यर्थियों द्वारा अपने अभिलेख डिजी लॉकर के माध्यम से अपलोड नहीं कर पाए हैं वह डिजी लॉकर के माध्यम से अभिलेख अपलोड कर सकते हैं। तो अगर, क्योंकि पहले डिजी लॉकर नहीं खुला था, अब डिजी लॉकर ओपन हो चुका, कब का ओपन हो चुका है, तो जो पहले कुछ दिन तक नहीं खुला था तो डिजी लॉकर, इसलिए आपको कुछ दिन का टाइम दे दिया गया है, बीस तक तक टाइम दे दिया गया है कि अगर आप डिजी लॉकर का भी उपयोग करना चाहें तो डिजी लॉकर का उपयोग कर लें, बीस तारीख तक आप कर सकते हैं, अथवा ऐसे भी अपलोड किया है तो कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर अपर भर्ती सचिव का सिग्नेचर है जो सोलह एक को रात्रि में आया था ये नोटिस। तो इस प्रकार से उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड के द्वारा पुलिस कांस्टेबल की भर्ती के लिए डेट जो है कि आगे बढ़ा दी गई है। सत्रह और अठारह डेट थी जिसे सत्रह से लेकर बीस तक कर दिया गया है। अगर आपने पेमेंट नहीं किया अथवा कोई डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है तो संशोधन करना है तो बीस तारीख तक कर सकते हैं। अभी के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कर दीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। धन्यवाद।